उत्राखंड की उत्रकाशी टरनल में फस्री 41 मजदूरों के बाहर निकरने का इंतजार अब पूरा देश का दहा है लेकिन रेस्क्यू में आ रही दिक्कतों से सभी की सांसे अटकी हुई है कभी सरिया तो कभी पत्थर उन तक पहुँचने में बाधा बन जा रही हैं रेस्क्यू आपरेशन के संबंध में उत्रखंड सरकार के सचिब नीरज घैरबाल महमूद एमद ने सयुक्त रूप से प्रेश कॉनफरेंस की है इस दोरान उन्होंने कहा कि ओगर मशीन से पुरह डिलिंग शुरू करते हुए कुल 46.7 मीटर के अतिरिक्त 6 मीटर इस परकार स के लिए पाइप वेल्ड किया रहा है उसके बाद कोई बाधा नहीं हुई तो अंतिम पाइप जोड़कर उन मजदूरों तक पहुंचे जाएगा हो आप अपारे पास जैसे हम मैं कह अभरा था कि अवी तर्चर ने आजाएग कुछ बाधाय आजाएग तो एक पहली बाधाय जो हमें सेंट्स किया हमें हमारी मशीन ने तो यह लुकावावट हुई इसको तो एक गर्डर के तॉर पे हमें सामने रास्ते पे ही वह वारी र यह विरची से रिक्रेस्ट करूगा तर एक बता है। यह दितेल विज्वल भी आपको पॉड्राफ बेल रिजाएं ती खी सरीय की स्टुक्चर नहीं। सर अजय करें यह देखिए यह जब अजय से गर्डर है इसको लैटिस गर्डर रिप कहा दे है यह अभी तो स्टॉक्यार्ड नहीं है यह जब पर लगता है तो वह ऐसा हो और क्योंके बें कॉलाप्स हुआ था यह बल्बा के साथ यह भी बल्बा में कहीं बिलावा था